Acharya Shri Shrivatsa Goswami Hindu Vaishnav परंपरा के एक प्रमुख विद्वान हैं। उनका जन्म उन्नीस सौ पचास में Vrindavan के श्री Radharaman मंदिर से जुड़े एक प्रसिद्ध परिवार में हुआ। श्री गोस्वामी जी ने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में पढ़ाई की। वह बी एच यू और अन्य विदेशी यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ा चुके हैं। श्री गोस्वामी जी ने कई पुस्तकें लिखी हैं। वह ब्रज संस्कृति और इतिहास के विभिन्न पहलुओं पर बहुविषयक अनुसंधान परियोजना के निदेशक भी हैं। श्री गोस्वामी जी विश्व स्तर पर सर्वधर्म समभाव के लिए समर्पित हैं और रिलीजन्स फॉर पीस एक अंतर्राष्ट्रीय समूह के ऑनरेरी प्रेसिडेंट हैं। दो हज़ार ग्यारह में उन्हें भारतीय संस्कृति की सेवा के लिए संगीत नाटक अकादमी के पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
प्रणाम आचार्य जी, आप ने Ahimsa Conversations में आपका स्वागत है और आपका बहुत शुक्रिया कि आपने समय निकाला।
नमस्कार।
तो जैसे सबसे हम बात शुरू यहीं से करते हैं कि बचपन में आपकी सबसे पहली क्या याददाश्त होगी, Ahimsa के असूल या उसके अनुभव के बारे में?
बचपन की यादों में अगर जाएं तो हिंसा का यदि स्मरण करूं तब Ahimsa के बारे में सोच पाता हूं, नहीं तो Ahimsa इतनी व्यापक एक सत्ता के रूप में जीवन में उपलब्ध रही। और आज भी जब मैं वापस जाता हूं स्मृति के मार्ग से तो ये देखना पड़ता है कि Ahimsa का जो विपरीत अनुभव है वो कब हुआ। तब अनुभव होता है कि अरे ये तो हम जी रहे थे। जैसे प्राणवायु ऑक्सीजन मिलना यदि बंद हो जाए एक क्षण के लिए, तब अनुभव होता है कि अरे ऑक्सीजन तो इतना उपलब्ध था। तो परिवार, मित्र, विद्यालय, समाज, सब कुछ तो एक Ahimsa के मूल आधार पर ही चल रहा था। किंतु विद्यालय में गलती करने पर विद्यालय में गलती करने पर और तब शायद कानून इतने कड़े नहीं थे, तो हाथ पे मास्टर साहब की संटी खानी पड़ती। तो वो क्या हिंसा थी?
मालूम नहीं वो हिंसा थी कि अहिंसा थी, मालूम नहीं है। हमारे अज्ञान को मारने के लिए वो जो हिंसा का प्रयोग किया गया, क्या वो भी अहिंसा का ही रूप था? ये मैं तय नहीं कर सकता। किंतु यदि ऐसी कुछ घटना हुई या मित्रों में सहज रूप से कुछ मारपीट हो गई, जो बच्चों में होना बहुत स्वाभाविक है, तो क्या वो हिंसा थी? या माता पिता ने कुछ अनुशासन कर दिया और आपकी चहेती हुई मिठाई आपको न दी, तो वो कितनी बड़ी हिंसा, उससे बड़ी कोई हिंसा नहीं हो सकती। तो क्या वो ही हिंसा थी? या वो ये देख रहे थे कि भाई पेट में कीड़े हो गए हैं, ज्यादा मिठाई खाओगे तो ठीक नहीं है। तो बहुत सी चीजों को देखते हैं तो आज यदि हम वापस जाते हैं तो हिंसा और अहिंसा का पूरा का पूरा दृश्य जो है अलग नजर आता है, अलग नजर आता है। और उसमें हिंसा के कुछ क्षण रहते हैं, किंतु वह अहिंसा के समुद्र में कहीं ना कहीं डूब चुके हैं।
क्या आप ये कह रहे हैं कि अभी हम जिस काल से गुजर रहे हैं
जी,
उसमें हिंसा ज्यादा हावी है और Ahimsa एक किस्म से डिफेंसिव पे है, ऐसा लगता है आपको?
आ, इसमें यदि हम ध्यान करें तो ये दृष्टि का भेद है। आज भी, और ये विषय हम बाद में भी चुनेंगे क्योंकि आपने प्रश्न उठाया है तो इस बात को ध्यान में रख के आगे बढ़ेंगे। अहिंसा हमारा जीवन धारक मूल्य है। It is our existential predicament, existential predicament. तो आज हिंसा हिंसा हिंसा, चाहे सामाजिक मीडिया देख लें या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया देखें या कहीं पर भी निगाह डालते हैं तो समाचार हिंसा के आते हैं। किंतु फिर भी यदि हम निष्पक्ष रूप से सोचें तो मान लीजिए जिस नगर में आप रह रही हैं या जिस कस्बे में मैं रह रहा हूं, वहां पर क्या हमारे लिए संभव है हिंसा और अहिंसा का अनुपात निकालना? कि मुंबई नगर में अगर दो करोड़ लोग रह रहे हैं या चार करोड़ लोग रह रहे हैं, तो कितने करोड़ लोगों ने हिंसा अपनाई है आज प्रातःकाल से? आज दस अगस्त बीस बीस में प्रातःकाल से मुंबई में कितनी हिंसा हुई है और आज मुंबई में प्रातःकाल से अभी तक कितनी अहिंसा हुई। अगर हम भारत सरकार के परम संगणक को, परम कंप्यूटर को भी उधार ले लें थोड़े समय के लिए और उसमें फीड करें कि इतनी हिंसा और इतनी अहिंसा, तो जब अनुपात निकालने जाएंगे तो एरर मैसेज आ जाएगा, एरर मैसेज आ जाएगा। हिंसा जो है वो कैलकुलेट भी नहीं हो पाएगी अहिंसा के आगे। अहिंसा इतनी व्यापक है, इतनी व्यापक है, व्यक्ति व्यक्ति में, घर घर में, दुकान दुकान में, कार्यालय कार्यालय में, सड़क सड़क पे, हर जगह अहिंसा से ही मुंबई का जीवन चल रहा है। किंतु उसमें कुछ हिंसा के क्षण हुए, समाचार, चेतना हिंसा पर अटक गई, अहिंसा पर चेतना न गई। और यह होना स्वाभाविक है और आवश्यक भी है, आवश्यक भी है। हमारा देह है, पांच फुट से लेके छह फुट तक है। हमारे जैसे भीमकाय जैसे लोगों से लेके और जो सुंदर अपने देह को रखते हैं उनका आयतन आप निकालिए तो अगर छह फुट बाई ढाई फुट का आयतन निकालें और पंद्रह स्क्वायर फीट निकले, उसमें एक सुई उंगली में चुभ जाए, पूरी चेतना कहाँ होती है मनुष्य की? उस छोटी सुई में होती है जिसका स्पेस का प्रोपोर्शन हेल्दी बॉडी के प्रोपोर्शन से कंप्यूटर भी नहीं निकाल सकता। किंतु चेतना को जो है वो उस तरफ जाना आवश्यक है। अगर वह विपरीत धर्म जो अधर्म है, अधर्म पे यदि हमारी चेतना न गई तो हम भीष्म पितामह बन जाएंगे। हमारे रोम रोम में अधर्म होगा और हमको उसकी जानकारी नहीं होगी, हमको उसका ज्ञान ही नहीं होगा, हम उसको पीड़ा ही नहीं होगी। और जब पीड़ा ही नहीं होगी तो हम अधर्म को दूर क्यों करेंगे, हम अधर्म को दूर क्यों करेंगे? तो इसलिए यह दो बड़े विसंगतियां हैं कि अनुपात में हिंसा कहीं भी नहीं है, किंतु चेतना में हिंसा छाई हुई है। और वह मानव कल्याण के लिए ही ऐसा चेतना का विधान किया गया कि जो असत है, जो अधर्म है, उससे प्रति सावधान रहो और उस पिन को निकाल के फेंको, जो पिन चुभा हुआ है उसको फेंको।
जी जी। तो हम हमारे पूर्वजों ने जब ये कहा कि Ahimsa parmo dharma, क्या उनका यही मतलब था?
जी।
और शायद इसी बात को गांधी जी ने पकड़ा जब गांधी जी बार बार कहते थे कि non violence is as old as the hills, शायद वो भी यही कह रहे थे जो अब आप कह रहे हैं।
जी, इसको मैं थोड़ा सा विचार के मूल में जाना चाहूंगा, मूल में जाना चाहूंगा। मनुष्य का विचार केवल एक बिंदु पर केंद्रित होता है और वह स्वार्थ परक होता है। मेरा इस बात से क्या अर्थ निकलेगा, मुझे क्या लाभ होगा, मेरा हित किसमें होगा। मनुष्य सदैव, चाहे वो अनादिकाल हो या आदिकाल हो या भविष्यकाल हो, उसके चिंतन का बिंदु यही होता है, चिंतन का बिंदु यही। तो वह क्या मूल्य हैं, वह क्या सिद्धांत हैं, वह क्या प्रक्रियाएं हैं जो हमारी भलाई को सस्टेन कर सकती, हमारे अस्तित्व को सस्टेन कर सकती हैं, हमारे सौख्य को सस्टेन कर सकती, धारण कर सकती हैं, जिसपे हमारा जीवन सुखद रूप से टिक सकता है। तो वो टिकाऊ बातें क्या हैं? तो टिकाऊ बातों को जब खोजने निकले तब देखा कि अरे भाई, सत्य के बिना जीवन टिकता नहीं, जीवन टिकता नहीं। और वही बात अहिंसा की बात जो हुई, वही बात इस पे आप लगा सकते हैं। बिना प्रेम के जीवन टिकता नहीं है, बिना करुणा कंपैशन के जीवन टिकेगा नहीं। और खाली करुणा और कोविड की बात नहीं है, शौच वो धर्म का एक मूल रूप है। शौच, पवित्रता, हाइजीन, इसको अगर हम हल्के रूप में कहें, हमारे यहाँ शौच बहुत व्यापक है। वो मनसा वचा कर्मणा सब कुछ शौच में आ जाता है, जैसे अहिंसा भी मनसा वाचा कर्मणा आ जाती है। तो वह भी, उसके बिना क्या जीवन चलेगा? और इस कोविड नाइनटीन ने बता दिया कि पवित्रता और शौच कितना आवश्यक है। शम और दम, सेल्फ रेस्ट्रेन, जिसको हम आज कह रहे हैं सामाजिक दूरी, वो उसका एक रूप है। तो इस तरह से हमने ये खोजा कि हमारे कौन से व्यवहार के सद्गुण हैं जो हमारे जीवन को टिका सकते हैं अपने ऊपर, उसका भार वहन कर सकते हैं और हम सुखद रूप से अपने जीवन को जी सकें। तो हमने सूची बनानी शुरू की, सत्य जोड़ा, अहिंसा भी जोड़ दी उसमें, फिर उसमें प्रेम भी जोड़ दिया, फिर संतोष जोड़ दिया, फिर सरलता जोड़ दी। और आपको मजा ये होगा कि ये आज भी ओपन एंडेड लिस्ट है, ये धर्म की लिस्ट बंद नहीं की गई है। धर्म माने धारण करने वाले मूल्य और प्रक्रियाएं, the processes and the values and the principle.
and the virtues. तो हम जब जब किसी मानव धर्म को देखते हैं, मानव गुण को देखते हैं कि भाई ये उपयोगी है और ये काम आ रहा है, तो हम उस लिस्ट में उसको घुसा देते हैं। और यहां तक भी हुआ कि समयानुसार हमने उसको बदलते भी रहे, उसकी बात हम थोड़ी देर में अभी करेंगे। किंतु मूल बात क्या है कि इस लिस्ट में सत्य, दया, संतोष, अहिंसा, अस्तेय, ब्रह्मचर्य जोड़ते जाइए, जो भी अच्छे अच्छे सद्गुण हैं वो धर्म की सूची में जाते रहते। मजा यह है कि इसमें हर धर्म, हर वैल्यू परम धर्म है, हर वैल्यू परम धर्म है।
I see.
ये बड़ी विलक्षणता है इसमें। सत्य इज परमो धर्म, Ahimsa परमो धर्म। हर शब्द को आप जोड़ते जाइए वो सब परम धर्म है। अपने आप में वो स्यू जेनरिस हैं, एब्सोल्यूट हैं और अल्टीमेट हैं। किंतु एक दूसरा कैच है उसमें बहुत विलक्षण, और ये हमारे ऋषियों की एक अद्भुत सोच है कि ये जितने भी धर्म हैं ये एब्सोल्यूट होते हुए भी in themselves they are integrally related and they are organically related. हम सत्य को छोड़ के अहिंसा की बात नहीं कर सकते, हम संतोष को छोड़ के अहिंसा की बात नहीं कर सकते, हम ब्रह्मचर्य को छोड़ के अहिंसा की बात नहीं कर सकते। वो ऐसा होगा कि किसी की गर्दन काट के और मनुष्य के देह की बात करो, किसी के हाथ पैर काट के और मनुष्य के शरीर की बात करो। तो ये जितने भी धर्म हैं ये सब जैविक रूप से जुड़े हुए हैं, एक शरीर के हिस्से हैं। और इसीलिए जब ये धर्म सब इकट्ठे हो जाते हैं तो भगवान की मूर्ति बन जाती है। रामो विग्रहवान धर्म। When all these virtues come together and if we want to visualize them as one body, integrally and organically related and functioning in one space and one time, then it is the divine power. Call it by any name. Bapu will call it Ram.
राम। तो इसके बाद यदि हम देखें तो दो तीन शास्त्रों की बात समझ में आती है। ये जो नारा चला Ahimsa parmo dharma, तो उसका मूल आता है Mahabharat से। और ये बड़ी विलक्षण बात है कि Mahabharat के खेल में जितनी हिंसा हुई मानव इतिहास में कभी नहीं। और वह Mahabharat कह रहा है Ahimsa parmo dharma, किंतु वो अहिंसा यच सत्य प्रतिष्ठिता, which is founded on truth, it is not founded on untruth. वही अहिंसा परम धर्म है जो सत्य पे आधारित है। जो भय पे आधारित है वो अहिंसा नहीं है। शायद बापू भी यही कहते थे, यही कहते थे। Mahabharat की बात दोहरा रहे हैं वो। तो सत्य कृत्वा प्रतिष्ठाम तु प्रवर्तन्ते प्रवृत्तया, जो सत्य पे खड़ा है वही अहिंसक हो सकता है। अद्भुत बात ये Mahabharat कह रहा है, वन पर्व में दो सौ सातवें अध्याय में कह रहा है। फिर वह कह रहा है कि अहिंसा हर सद्गुण से जुड़ा हुआ है। कैसे जुड़ा हुआ है? अहिंसा सर्वभूतेभ्यः, केवल मनुष्य मनुष्य के प्रति अहिंसा करे। और सोक्रेटिस की वो बात याद आती है, वो कहता है कि शांति और अहिंसा की बात नहीं करना जब तक कोई मृत जीव तुम्हारे खाने की टेबल पर है। सोक्रेटिस, जब तक कोई मृत जीव तुम्हारे खाने की टेबल पर है, शांति और अहिंसा की बात मत करना, वो हिपोक्रेसी है, हिपोक्रेसी। तो अहिंसा सर्वभूतेभ्यो, प्राणी मात्र के प्रति अहिंसा रखनी है, प्राणी मात्र के प्रति अहिंसा रखनी है। और समविभागश्च भागशः, जिसका जो सोशल ड्यू है उसका समविभागन करना है। जो मटेरियल रिसोर्सेज है, अन्नाद्यादे समविभागा, उनका इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन करना है, प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन करना है, तभी अहिंसा स्थापित हो सकती है। यदि डिसबैलेंस है सोशल में इकोनॉमिक एंड मटेरियल रिसोर्सेज का, तो अहिंसा नहीं हो सकती।
Yeah. So this take, इसमें मतलब जिसे अंग्रेजी में हम आजकल स्ट्रक्चरल वायलेंस कहते हैं, that also is taken into account.
Correct. फिर वो कहते हैं दमः जो सेल्फ रेस्ट्रेंट में है वही अहिंसा कर सकता है। और अब हम ये देखते हैं अपने घर में, आपकी माँ अभी आके आशीर्वाद दे के गई, मुझे भी आशीर्वाद मिला, और हम उनके चरणों में कोई अपराध कर दें तो वो दम को प्रयोग करती हैं। उस समय खींच के एक थप्पड़ हमको आपको नहीं लगा। क्यों? क्योंकि वो ज्यादा बल है उनमें, समझदारी का ज्यादा बल है, और जिसके पास बल है वो ही अहिंसक हो सकता। कमजोर कभी अहिंसक हो नहीं सकता, हो नहीं सकता। तो दम, फिर त्याग, तो त्याग वही तो करेगा जिसके पास कुछ होगा। जिसके पास कुछ नहीं है, भिखारी से कहिए कि भाई त्याग कर दो तुम, तो बोले मैं तो जन्मजात त्यागी हूं। उस त्याग का कोई मायने नहीं है। और दमः त्यागो धृति सत्यम भवति अभृताय च, वह कहते हैं ये मानव जीवन के यज्ञ की पूर्णाहुति है। यदि अहिंसा का पालन हमने कर लिया तो सर्वोपरि धर्म का पालन हम, उससे बड़ा कोई धर्म नहीं। फिर वह कहते हैं Ahimsa परमो धर्मः धर्मस्तथा अहिंसा परम तपः। यद्यपि अहिंसा परम धर्म है, अहिंसा ही परम तपस्या है। अहिंसा परमम सत्यम, और परम सत्य भी केवल अहिंसा है। यतो धर्मः प्रवर्तते, जिस सत्य के कारण से अहिंसा का प्रवर्तन होता है, यह अहिंसा की बात है। किंतु वह अहिंसा, उसको यदि हम देखें तो दो तीन बातें इसमें निकल कर आती हैं कि ये जितने भी धर्म गिनाए गए वो सब सकारात्मक गुण हैं। They are not negative qualities, they are never described through a negative terminology. Ahimsa से हमको लगता है कि it is absence of violence. ये अंग्रेजी में अनुवाद करने के चक्कर में हमने सब गुड़ गोबर कर दिया, गुड़ को गोबर बना दिया। बड़ी मिठास थी अहिंसा में, किंतु नॉन वायलेंस ने चौपट कर दिया उसको। बस सोच लिया कि हिंसा को हम रोक देंगे तो अहिंसा आ जाएगी। ये हमारे विचारकों का कभी भी मत नहीं था। तो धर्म रक्षार्थ हमें करना क्या है? अहिंसा की व्याख्या वही Mahabharat फिर करता है। वो कहता है अहिंसा परमो धर्मः इति ये भी नरा विदुः, जो जन जानते हैं कि मान ये अहिंसा परम धर्म है, परम कर्तव्य है, अल्टीमेट वैल्यू है, अल्टीमेट प्रिंसिपल है, सब कुछ है, किंतु सग्रामेषु न युध्यन्ते, जो धर्म की रक्षा के लिए संग्राम में नहीं उतरता, नरकम याति घोरम, वह अधर्म का पालन करता है और वहां अहिंसा अहिंसा नहीं रहती। धर्म की रक्षा करने के लिए, उन वैल्यूज को प्रोटेक्ट करने के लिए हिंसा में उतरना पड़ेगा, युद्ध में उतरना पड़ेगा। और इसीलिए वह साबरमती का पागल आदमी गांव-गांव जाके प्लीड कर रहा है कि प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटिश आर्मी में भर्ती हो जाओ, हिंसा करो, मारकाट करो। वो अहिंसा अहिंसा का पुजारी हिंसा के लिए रिक्रूटमेंट कराता डोल रहा है। ये नॉन वायलेंस के अनुवाद से समझ में नहीं आई, ये अब बात समझ में आएगी Mahabharat से, Mahabharat से समझ में आएगी। तो धर्म क्या है? अहिंसा है। और वह अहिंसा क्या है? एक सार्वभौम गुण है जो मानव मात्र पे पाया जाता है, मानव मात्र में। अब आप देखिए कि आज भी बड़े बड़े हिंसक राजनयिक जब हिंसा में उतरते हैं तो उनके मुंह से एक ही वाक्य फूटता है, we can not tolerate the violence, और उसके लिए हम बड़ी वायलेंस करेंगे। हर युद्ध यहीं से शुरू होता है कि हम हिंसा को सहन नहीं करते। तो उन दुष्टों से पूछो, किंतु उससे जो हमको सीखने की बात है वो यही है कि चाहे वो दुष्ट लोग भी कर कर रहे हैं, किंतु ahimsa is a universal human trait, universal मानव धर्म है, वो मानव धर्म है। दूसरा, it is applicable for all times, अनादि। ऐसा नहीं कि पहले नहीं था, अब हम ज्यादा मॉडर्न हो गए, समझदार हो गए, डेमोक्रेटिक हो गए, फलां हो गए, गांधी आ गए, मंडेला आ गए, मार्टिन लूथर किंग जूनियर आ गए, तो हम अहिंसा समझ गए, ऐसा नहीं। और जब ये लोग मर जाएंगे तो फिर हम अहिंसा भूल जाएंगे, ऐसा भी नहीं। ये अहिंसा हर समय ऑपरेट करती है, इसलिए सनातन धर्म है, मानव धर्म है और सनातन धर्म है, सनातन धर्म है। और इसीलिए मैंने इसको शुरू में कहा कि ये हमारा एग्जिस्टेंशियल प्रेडिकमेंट है। खाली परसेप्शन का भेद था। आज भी हर मोहल्ले में, हर घर में, हर संस्था में, हर देश में, हर महाद्वीप में अहिंसा से ही काम चल रहा है। जो दैनिक व्यवहार है वो अहिंसा के ऊपर ही चल रहा है, अहिंसा के ऊपर चल रहा है।
So now let us look at Ahimsa from a, another perspective. I am changing the scene and I should use not English, but I should use Sanskrit भाषायाम अहम प्रवक्ष्यामि, क्योंकि मैं देवताओं की बात करने जा रहा हूं। मैं Ahimsa, I am going to talk from the perspective of the divine. और तब हमको समझ में आएगी कि ये मानव धर्म है क्या और ये एप्लीकेबल कैसे है। अगर हम ईश्वरीय दृष्टि से सोच सकें, उनको नहीं मालूम कि मानव ईश्वर की तरह सोच सकता है, किंतु यदि हम कल्पना करें, क्योंकि मनुष्य कुछ भी हो सकता है, वो यदि राक्षस हो सकता है तो वो ईश्वर भी हो सकता है, दैवी भी हो सकता है। तो वो दैवी दृष्टि से यदि सोचे तो वह दैवी शक्ति का एक ही संकल्प है कि वह बहुत कंसर्न है, बहुत कंसर्न को क्या कहेंगे हिंदी में, उसको चिंता है,
चिंतित।
चिंतित है और एकदम समर्पित है उस चिंता को, और उस चिंता के लिए सदैव एक पैनी दृष्टि लगाए हुए है, एक वॉचमैन की तरह वो दैवी शक्ति काम करती है। और वो क्या कि यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति, कि कहीं धर्म कमजोर तो नहीं पड़ रहा। धर्म कभी भी लोप नहीं होगा, लोप नहीं होता था। अगर लोप होगा तो मानवता लोप हो जाएगी, सृष्टि ही लोप हो जाएगी धर्म के लोप होने से। किंतु यदि वो कमजोर भी पड़ेगा तो कष्ट आएगा। तो उसको सुधारने के लिए वह कहते हैं कि इसको फंक्शनल बनाने के लिए, इसको मजबूत बनाने के लिए, पुनः स्वस्थ करने के लिए मैं आऊंगा। और वो दैवीय शक्ति इंटरवीन करती है ह्यूमन हिस्ट्री में, और बार बार करती है। और जितने मानव के इतिहास हैं, खाली हिंदू धर्म का इतिहास नहीं, वहां वहां दैवीय शक्तियों ने इंटरवीन किया है। चाहे मोहम्मद साहब, let peace be upon him, चाहे the Holy सन, उन्होंने किया, या हर संस्कृति के अपनी एक देवी संवाहक आते हैं। तो वह करते क्या हैं? विनाशाय च दुष्कृताम, दुष्टों का संहार करके और संतों को, जो धर्म का पालन करने वाले धार्मिक लोग हैं, उनकी रक्षा करते हैं, उनका पालन करते हैं।
तो ये है क्या? यदि इस पर हम विचार करें एक क्षण के लिए, तो कुछ मुझे इसमें विसंगति दिखती है, विसंगति दिखती है। इस ईश्वरीय क्रिया में भी कहीं कुछ मुझे गड़बड़ी लगती है। ईश्वर क्षमा करें, पहले से ही क्षमा मांग लेता हूं, और जो पहले से क्षमा मांग लेते हैं वो एंटीसिपेटरी बेल है। तो ऐसा लगता है तार्किक रूप से यदि हम देखें तो ये बात जमती नहीं है। ये ऐसा लगता है कि हम छोटे से अंधकार को बड़े अंधकार से और मिटाना चाह रहे हैं। हिंसा को बड़ी हिंसा करके हम शांत कर सकें। और हमारा आधुनिक इतिहास ये बताता है कि जब जब हमने हिंसा के द्वारा हिंसा को शांत करने की चेष्टा हुई है, की है, ईश्वर का जो कृपा करने का तरीका है, उस दैवी शक्ति का, उस धर्म की रक्षा करने के लिए, वह कुछ अतार्किक सा लगता है। वह ऐसा लगता है कि छोटे अंधकार को मिटाने के लिए बड़ा अंधकार और हिंसा को मिटाने के लिए बड़ी हिंसा। तो विनाशाय दुष्कृताम, और यह एक तरह का नॉर्म बन गया। जहां जहां ये डिवाइन इंटरवेंशन हुए वहां बड़े बड़े दुष्टों के वध हुए, वध हुए। तो सिद्धांत कुछ ऐसा बन गया कि धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे, और नियम ये बन गया कि वैदिकी हिंसा हिंसा न भवत। Violence on the name of spirituality and religion and what not is not a violence. तब ईश्वर को समझ में आया कि मैं कुछ और करना चाहिए। और पता है क्या हुआ? केशव धृत, एक केशव ने, उस परम सत्ता ने एक रूप धारण किया और उसने क्या कहा? निंदस यज्ञ विदे रह रह श्रुति जाता, सदय हृदय दर्शित पशुघातम। वैदिक प्रिस्क्रिप्शंस के अनुरूप यज्ञ यागादियों में निर्बल और मूक पशुओं की बलि की उस अवतार ने निंदा की।
और सदय हृदय दर्शित पशुघातम, और उसके हृदय में, उस अवतार के हृदय में उस धार्मिक हिंसा से भी एक दर्द हुआ, पीड़ा हुई। तो केशव धृत बुद्ध शरीर, तो वह परमात्मा बुद्ध के रूप में आए, बुद्ध के रूप में आए। उन्होंने कहा कि हिंसा को यदि दूर करना है तो अहिंसा की स्थापना करनी, अंधकार को दूर करना है तो प्रकाश से ही अंधकार दूर होगा, चाहे प्रकाश छोटा हो, अंधकार कितना भी बड़ा हो, परवाह नहीं, एक दीपक जलाना है बस, अंधकार लोप हो जाएगा। वो क्वालिटी की बात है, वो क्वांटिटी की बात नहीं है। और ये पोस्ट मॉडर्न माइंड में क्वांटिटी रह गई, क्वालिटी खत्म। तो गौतम बुद्ध आते हैं, महावीर आते हैं, ये डिवाइन इंटरवेंशंस केवल अहिंसा की सेंसिबिलिटी को ग्रो करने के कारण से हुए हुए और जिसको हम भागवत धर्म कहते हैं, वह वैष्णव परंपराएं सब ओर फैली। नायनार संत, आलवार संत, देश के कोने कोने में संत चेतना जो है जागृत होती है और सब एक स्वर से हर युग में और अहिंसा का गीत गाते हैं। वो विनाशाय दुष्कृताम की बात नहीं करते। और जब यह घटा तो हमारे कलयुग में एक क्रांतिकारी घटना हुई, जिस परंपरा का ये ट्रेडमार्क मैं अपने माथे पे लगाए घूमता हूं। तो हुआ क्या, चौदह सौ छियासी ईस्वी में बंगाल के नवद्वीप नामक नगर में, जो उस समय की काशी कहलाती थी, पंडितों की नगरी कहलाती थी, एक व्यक्ति का आविर्भाव हुआ। और जब वो आविर्भाव हुआ तो लोगों ने कहा कि करुणयावतीर्णः कलौ, वह एक मानव धर्म का पालन करने के लिए और उनका कलयुग में अवतार हुआ। उनका नाम था श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु, चैतन्य महाप्रभु। इसलिए करुणा, कंपैशन, वो हिंसा देखकर और दैवी हिंसा देख के, विनाशाय दुष्कृताम, विनाशाय दुष्कृताम, मारकाट मारकाट मारकाट, मत्स्यावतार से लेके और अभी तक मारकाट मारकाट चल रही। तो करुणा पिघल गए। उन्होंने कहा अब मारकाट बंद करनी, अब नियम होगा। The rule has to change. What rule has to change? Paritranaya sadhunam, paritranaya cha dushkritam. I will look after the welfare of the wicked also, the evil also. उनको भी मैं मारूंगा नहीं, उनको नष्ट नहीं करूंगा, विनाश नहीं करूंगा उनका, उनको परिवर्तित करूंगा। उनमें जो दोष है उस दोष को मिटाऊंगा। इसलिए जो हत्यारे जगन्नाथ और माधव जगाई मधाई के रूप में जाने जाते हैं, डकैत, हत्यारे, बलात्कारी, उनको उनके दोषों को दूर करके और उनको संत बना दिया। और ऐसे कई उदाहरण चैतन्य के जीवन में आए जहां उन्होंने वह परिवर्तन किया। It was a huge quantum, not jump but a leap. एक महासंक्रांति घटी दैवीय दैवीय इतिहास में, दैवीय इतिहास में। और एक और घटना घटी वहां पर। उन्होंने कहा कि ये जो धर्म की सूची है ये अधूरी है, परम धर्म तो इसमें आया ही नहीं। ये जितने धर्म हैं, these are all ancillaries, the center axis is missing. And then he made a huge statement. He says, Bhakti bina jagater nahi avastha. This world will not sustain even one second without bhakti. And bhakti in Hindi means seva. In Sanskrit also it means seva. In English, the primary meaning is service. So he said, Seva hi parmo dharma. Seva hi parmo dharma. जब तक सेवा को परम धर्म के रूप में एस्टैब्लिश नहीं करोगे, न सत्य की उपयोगिता है, न अहिंसा की उपयोगिता है, न संतोष की, न शील की, न किसी और धर्म की। सेवा, सेवा। तो सेवा की बात क्यों की? क्योंकि एक मुद्दा था, मुद्दा था यह संसार, जैसा भगवान शंकराचार्य पाद आदि शंकर कहते हैं, ये संसार क्या है? अस्मद युष्मद प्रत्यगोचरो विषय विषयिनो तमः प्रकाशवत। ये संसार is a bundle of oppositions, me and you, subject and object, light and darkness,
ji, polarities.
polarities. So binary opposites is a bundle of binary opposites.
चैतन्य ने कहा कि ये गलती है, ये बहुत ही बेसिक अंडरस्टैंडिंग है फिनोमेना की। Phenomena is larger than
hmm.
larger than that. Phenomena includes both,
Hmm.
includes both. There is no pure darkness in this world, there is no pure light in this world.
And there is no
तो उन्होंने कहा कि हमें दूसरे को समझना हो कि यदि हम दूसरे को एक्सेप्ट कर लेते हैं, दूसरे को एक्सेप्ट कर लेते हैं, तब हम दूसरे के दर्द को समझने की चेष्टा कर सकते हैं, उसकी खुशी को, उसके वेलफेयर को, उसके गुड को हम समझने की चेष्टा करते हैं। दर्द को समझना या उनकी प्रसन्नता को समझना बात एक ही है। तब फिर हम क्या होगा कि यदि हम दूसरे के दर्द को समझ जाएंगे तो हम दर्द कभी नहीं देंगे, तब फिर हम दर्द नहीं देंगे और अच्छे वैष्णव होंगे। और बापू का वाक्य आपको याद आ गया। तो परम धर्म क्या है? सेवा करना, और वह भी प्रेम से सेवा करना। इसकी व्याख्या वो चैतन्य करते हैं कि यह जो परम धर्म, मैं प्रेममयी सेवा को परम धर्म बता रहा हूं, वह अहिंसा के ऊपर टिकी हुई है। अहिंसा सेवा पर टिकी हुई है और सेवा अहिंसा से चलती है। तो हम चैतन्य महाप्रभु के जीवन से और वैष्णव परंपरा से इसको कैसे देखें? पंद्रह सौ पंद्रह की घटना है। Heavily prosecuted by the foreign powers, the alien religion which was ruling Bengal at that time. उससे बच के चैतन्य जगन्नाथपुरी की हिंदू किंगडम में एग्जाइल में रहने लगे। It was a real life experience, persecution. फिर वहां जगन्नाथपुरी से अपने इष्ट देव कृष्ण की भूमि की यात्रा की उन्होंने, वृंदावन की, क्योंकि उनका मन कृष्ण की आराधना में था। जब वो यहां पर आए तो he was shocked to death that there was no geographical collateral to the concept called Vrindavan. In fifteen fifteen there was no basati, कोई ग्राम नहीं था, बस्ती नहीं थी, कोई नगर नहीं था जिसको वृंदावन करके बताया जा सके। There was no Vrindavan.
और उस एरिया में जिसको मथुरा मंडल कहते हैं, उस एरिया में हो क्या रहा था? हिंसा का तांडव हो रहा। It was the Lodis were trying to establish, and there was a total chaos in the power axis of Delhi and Agra, and in between falls this Mathura region where Vrindavan falls the part of today. तो आप यह देखिए कि उस हिंसा के वातावरण में चैतन्य करते क्या है। उनका जीवन दो बार इन्वेडिंग आर्मीज में वो कैप्चर हुए और उनका एग्जीक्यूशन होने जा रहा था। मिरेकुलसली दो बार उनका जीवन बचा। इतना डायरेक्ट एक्सपीरियंस वायलेंस के साथ उनका हुआ उस जर्नी में। But how did he engage with the other? उनके पास दो ऑप्शन थे। एक तो डायबॉलिकल कन्फ्रंटेशन, कि हिंसा का जवाब, ईंट का जवाब पत्थर से दो, हिंदू शक्ति को इकट्ठा करो और उस आक्रांता की तलवार की धार को खत्म करो, वो एक तरीका है। फिर उन्होंने कहा कि नहीं, हम उस रास्ते पे जाएंगे तो सर्व विनाश होगा, किंतु मुझे सबका साथ चाहिए और सबका विकास चाहिए। तो वह कहते हैं कि मैं संवाद करूंगा, जो दूसरा है उससे बात करूंगा। He chose, instead of diabolically engaging, he engaged dialogically with the other. और उसके लिए अपनी एक मैनेजिंग टीम बनाते हैं। छह साल हिंदुस्तान में घूमते हैं, केपेबल लोगों को पकड़ते हैं और छह लोगों की टीम बनाते हैं। उसमें से तीन मुसलमान थे।
Who continue, जो मुसलमान ही रहे।
साकर मलिक दबीर, वो मुसलमान रहे, उनको कन्वर्ट नहीं किया, किंतु वो रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी और जीव गोस्वामी के नाम से विख्यात हो गए। There was no ritual conversion, लेकिन वो कृष्ण भक्त हो गए हो गए और वो आज ब्राह्मणों के भी ब्राह्मण के रूप में पूजे जाते पूजे जाते। तो वह गोस्वामी और वह राजपूत और वह मुगल पावर, ये जब एक ट्रायंगल बना और बातचीत हुई तब कुछ अनोखा घटा। अनोखा क्या घटा कि पंद्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में मुगल सम्राट अकबर, जो इस्लाम के प्रति बहुत फेथफुल हैं, बहुत फेथफुल हैं, उनकी जीवनी यदि आप पढ़ें तो दीन इलाही की तो बात करते हैं, किंतु इस्लाम को वह अक्षरशः पालन भी करते हैं, जो भी इस्लाम का सकारात्मक रूप है। वह लाहौर में बैठ के पंद्रह सौ अट्ठानवे में जीव गोस्वामियों को वृंदावन नामक एक नया शहर बना के अर्पित करते हैं। एक हजार बीघा का वह लैंड वह गोविंद देव मंदिर को वृंदावन अर्पित करते हैं। मानव इतिहास में ऐसी दूसरी घटना नहीं है जहां पर दूसरे के साथ इंगेज किया जाए और इतना दूसरा जो केवल तलवार तलवार और तलवार की भाषा से बात कर रहा है, उसकी तलवार को बंद करा के और उसको हृदय की भाषा उससे बुलवा ली जाए। ये Ahimsa का एक अभूतपूर्व प्रयोग मानव इतिहास में हुआ, जहां एक विधर्मी ने दूसरे विधर्मी को उसका पवित्रतम पूज्य स्थल बना के अर्पित किया। कहीं भी उदाहरण नहीं है, कहीं उदाहरण नहीं है वृंदावन को छोड़ के। पंद्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में अकबर ने वृंदावन बना के गोविंद देव और जीव गोस्वामी को अर्पित किया, अर्पित किया। किंतु उसके लिए क्या चाहिए? उसके लिए we need a system of logic, एक थॉट प्रोसेस चाहिए। और भारत में उस थॉट प्रोसेस को बहुत सावधानी से पकड़ा गया। चिंतन का जितना इतिहास है वो इस पोलैरिटी में घूमता है, अद्वैत और द्वैत, नॉन डिफरेंस एंड डिफरेंस। और यह लॉजिक गलत है। चैतन्य कहते हैं यह लॉजिक ही गलत है, क्योंकि अगर नॉन डिफरेंस है तो दूसरे का स्थान नहीं है। अगर अद्वैत है तो अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही हूं जो कुछ हूं, दूसरे को हटाओ, सब मिथ्या है, it is false, the other is false.
उसको हटाना पड़ेगा। फिर उसका जो बाइनरी अपोजिट है वो है द्वैत, डिफरेंस, और एब्सोल्यूट डिफरेंस।
हम्म।
तो एब्सोल्यूट डिफरेंस में भी कोई लाभ नहीं है। तुम वहां राजी, हम यहां राजी, मिलना नहीं हो सकता। एब्सोल्यूट डिफरेंस भी मानव के किसी काम का नहीं है। तो एक नया तर्क सोचना होगा जहां पर भेद और अभेद दोनों एक साथ रह सकें, और उसके लिए भारतीय आत्मा से विचार करना होगा। और भारत की आत्मा है रस तत्व में, एस्थेटिक्स में, क्योंकि भरत मुनि ने ही नाट्य शास्त्र हमको दिया है, रस को ब्रह्म बताया है, और उस एस्थेटिक अनुभव को, एस्थेटिक एक्सपीरियंस को ही मानव का जीवन का लक्ष्य बताया। वह रस, सरसता। तो जीवन के हर क्षेत्र में सरसता आनी चाहिए, और इस बात को बापू से अधिक कौन बता सकता, कौन बता सकता? He was aesthete par excellence. और आप कहेंगे कैसे? उसके लिए कोई सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं है। बापू का the sense of dress, it was immaculate. His aesthetics of living, eating, sleeping, bathing, आप सूक्ष्म से सूक्ष्म, छोटी से छोटी उनकी बात पकड़ लीजिए, वो सब एस्थेटिक है, परफेक्ट एस्थेटिक्स से चलती है। रस के लिए एक रसिक चाहिए, एक वस्तु चाहिए जिसका कि स्वाद लिया जाए। एक रसगुल्ला तो चाहिए और एक रसगुल्ला खाने वाला चाहिए, तब उसको खाने की प्रक्रिया होगी, रसास्वाद होगा। So this aesthetics of relationship presupposes an other, which is seemingly opposite.
That's right. Hmm.
इसीलिए चैतन्य महाप्रभु कहते हैं कि यह जो हमारा तर्क है वो राधा कृष्ण के महारास के द्वारा हमको उपलब्ध होता है। Where the opposites dance together to create a homogeneous aesthetic experience. A Maharas is a Maharas is a dance of the opposites together. They complement and enrich together.
जो हमारे पास नहीं है वह वहां हम अपने अपोजिट से, जो हमारा अपोजिट है उससे हम लेते हैं। तो हुआ क्या कि जब यह संवाद हुआ और यह चैतन्य महाप्रभु का अचिंत्य भेदाभेद का तर्क जब ऑपरेशनल हुआ थ्रू डायलॉग, संवाद के माध्यम से, तो वो खाली आर्म चेयर गेम नहीं था। जैसे बापू की अहिंसा खाली एक आश्रम का एक्सपेरिमेंट नहीं था, वो विश्व को, इतिहास को बदलने वाली घटना थी। उसी तरह से चैतन्य के उस संवाद ने भारत के इतिहास को बदल दिया। और यह बात मैं डॉक्टर इरफान हबीब के माध्यम से कहता हूं, a great historian of that time. उनकी एक किताब है the Braj भूम, उन्होंने ये सब चीजें उसमें डॉक्यूमेंट की हैं और उन्होंने कहा कि चैतन्य की उस अप्रोच के कारण से India went into a golden era where there was a boom and explosion. First of all, political peace, economic growth, literature, philosophy, poetry, dance, drama, architecture, medicine. You name one dimension of human life which was not exploding in sixteenth century in India. We were contributing almost forty-three percent of G D P in the world.
That's right. That's
तो हम देखिए क्या कर रहे थे, संवाद, जहां पर अदर, और वह अदर के साथ संवाद तभी होगा जब हम उसकी एस्थेटिक्स से चलेंगे, तत् सुखे सुखित्वम की बात करेंगे। एस्थेटिक्स में क्या होता है, when the two lovers meet, what do they do? वो एक प्रतियोगिता करते हैं। हर प्रेमी अपनी प्रेमिका को, प्रेमिका प्रेमी को होड़ लगाते हैं कि हम अपने प्रेमी को कितना सुख दे दें। ये कभी नहीं सोचते कि उससे हम कितना सुख ले लें, वो तो बलात्कार हो जाएगा।
ले सकते।
तो हम कितना सुख दे दें। इसलिए वह सेवा ही परमो धर्म की जो बात हुई, जिसमें तत् सुखे सुखित्वम की बात अंडरलाइंड है, और यह जो सेवा धर्म है वो ही अहिंसा का धर्म है। और इसीलिए बापू ने अपने आश्रम का नाम क्या रखा, सेवा ग्राम नहीं रखा, अहिंसा ग्राम, अहिंसा ग्राम नहीं रखा।
सेवाग्राम।
तो मैं ये नहीं कहूंगा कि बापू ने चैतन्य महाप्रभु से कुछ सीखा, मैं ये कहूंगा चैतन्य महाप्रभु ने बापू से सीखा था। और चैतन्य महाप्रभु ने सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन, पॉलिटिकल असहयोग आंदोलन इस इतिहास में चैतन्य महाप्रभु ने चलाया। जब नगर कीर्तन करने के लिए open practice of kirtan was banned by the political powers, Chaitanya ने असहयोग आंदोलन किया शांतिपूर्ण, और उस ऑर्डर को रिवर्स कराया। इस तरह से बहुत सी ऐसी बातें हैं जो उस बापू और महाप्रभु की इंटरटेक्सुअलिटी, हम ये नहीं कहते कौन किसने किससे लिया, वो कहना एक पाश्चात्य विचार है। हमारे यहाँ तो यही विचार होता है, जब जब मनीषी आए हैं और उन्होंने जब भी कुछ नया किया है, और ये भारत की गौरव की बात है, वो यही कहता है कि मैं अपने परंपरा की बात कर रहा हूं, और बापू भी यही कहते हैं मैं अपनी परंपरा की बात, मैं कोई नया नहीं कह रहा, मैं अपनी परंपरा की बात कह रहा हूं। ये बात दूसरी है कि उसको मांझ के कह रहा हूं, उसकी गंदगी को हटा के कह रहा हूं, उसमें जो जंग लग गई है उसको साफ कर रहा हूं, किंतु मैं बात वही कह रहा हूं, अनादिकाल की बात कर रहा हूं। अहिंसा तो अनादिकाल की बात है। तो वह सेवाग्राम ही भक्तिग्राम है। और आज के मनुष्य को आम जीवन में यदि अहिंसक बनना है तो इस सेवा के भाव को ही अपने दैनिक जीवन में उतारना है। और कौन उतार सकता है? जो गृहस्थ है, जो आम सामाजिक जीवन को जी रहा है, वो प्रातः काल से लेके सायंकाल तक बिना सेवा के जी ही नहीं सकता। तो सेवा अनंत है और सेवा की कथा भी अनंत है।
बहुत बहुत शुक्रिया आचार्य जी।